Who of the following has lost her sons to the sea, यानी इनमें से किसने अपना जो बेटा है दोस्तों समुद्र में खो दिया था? तो दोस्तों मौर्य ने अपने बेटों को खो दिया था समुद्र में। ऑप्शन सी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट हमारा एमसीक्यू है, Kathleen is a girl of about dash years old, यानी कैथलीन जो है एक लड़की है वो कितने साल की है? तो दोस्तों वो ट्वेंटी ईयर्स ओल्ड है, तो वो बीस साल की एक लड़की है। ऑप्शन यहाँ पर सी वाला सही है, ट्वेंटी। नेक्स्ट हमारा एमसीक्यू है, the youngest son of Maurya was, यानी सबसे छोटा बेटा कौन है दोस्तों मौर्य का? तो बाटले है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट एमसीक्यू है, what is Kathleen doing at the beginning of the play, यानी ये, ये जो प्ले है इस प्ले के सबसे शुरुआत, शुरुआत में जो कैथलीन है वो क्या कर रहे हैं? तो दोस्तों वो नीडिंग केक, यानी केक को गूंद रही हैं, बना रही हैं। नेक्स्ट एमसीक्यू है, who wants to go to the Galway fair, यानी गॉलवे फेयर कौन जाना चाहता है? तो बाटले जाना चाहता है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट है। नेक्स्ट, नेक्स्ट एमसीक्यू है, what does Maurya think about Bartley going to sea, यानी मौर्य क्या सोचती है बाटले के समुद्र में जाने के बारे में, यानी समुद्र में वो जा रहा है तो बाटले जा रहा है तो मौर्य क्या सोच रही हैं इस बारे में? तो दोस्तों मौर्य इस चीज़ के बिल्कुल सख्त खिलाफ हैं, मतलब वो इस चीज़ के अगेंस्ट हैं कि बाटले ना जाए। तो ऑप्शन यहाँ पर डी वाला सही है, she is adamantly against it, she is adamantly against it का मतलब वो जो मौर्य सी मतलब जो मौर्य है वो बिल्कुल इस चीज़ के अगेंस्ट है, मतलब बिल्कुल सख्त खिलाफ है कि वो बाटले समुद्र में ना जाए। नेक्स्ट एमसीक्यू है कि the riders to the sea is A और एन, यानी ये क्या है दोस्तों? तो ये एक पोएट्रिक ड्रामा है और साथ में वन एक्ट प्ले है। तो यहाँ पर ऑप्शन ये वाला सही है, डी वाला B, both B and C. Next MCQ है हमारे next, whom does Maurya think will stop Bartley, यानी जो मौर्य है वो किसको सोचती हैं कि कौन बाटले को समुद्र में जाने से रोक लेगा? तो वो सोचती हैं यंग प्रीस्ट के बारे में कि यंग जो प्रीस्ट हैं वो रोक लेंगे बाटले को जाने से। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, Where is Bartley at the beginning of the play, यानी इस प्ले के स्टार्टिंग में, बिगनिंग में जो बार्टले है वो कहाँ है? तो दोस्तों seeing about the sea. Next option यहाँ पर सी वाला, डी वाला करेक्ट है कि वो समुद्र सी मतलब जहाज़ों को देख रहा है। नेक्स्ट एमसीक्यू है सिंह इज़ अ और एन, यानी ये सिंह कौन है, जे एम सिंह कौन है? तो दोस्तों he is an Irish playwright, ये एक आयरिश प्ले राइट हैं, साथ में पोएट हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर ए बी वाला करेक्ट है, Synge is a, is an Irish playwright. Next MCQ है how many acts are there in the play, इस प्ले में कितने एक्ट्स हैं? तो दोस्तों वन एक्ट प्ले है ये, ऑप्शन ए यहाँ पे करेक्ट है। नेक्स्ट एमसीक्यू है कि what does Nora bring into the cottage at the beginning, यानी इस प्ले के बिगनिंग में जो नोरा है वो कॉटेज में क्या लेकर आती हैं? तो दोस्तों वो द बंडल ऑफ क्लोथ्स लेकर आती हैं, यानी कपड़ों का एक बंडल लेकर आती हैं जिसको जिन्हों जिनको जिस बंडल को एक प्रीस्ट ने उन्हें दिया होता है। तो ऑप्शन क्या लेकर आती हैं? The bundle of clothes, option C यहाँ पर सही है। नेक्स्ट एमसीक्यू है who gave the clothes to Nora, यानी नोरा को कौन देता है ये बंडल ऑफ क्लोथ्स? तो दोस्तों यंग प्रीस्ट देते हैं, the young priest, option D यहाँ पर सही है। नेक्स्ट एमसीक्यू है the priest is always described as, यानी जो, जो प्रीस्ट हैं दोस्तों वो आ, अक्सर सॉरी ऑलवेज यानी हमेशा डिस्क्राइब किए गए हैं इस प्ले में एक यंग के रूप में, कि बहुत ही नौजवान नौ वो कोई यंग है प्रीस्ट, यानी जवान है काफ़ी, तो एक जवान के रूप में इनको मतलब डिस्क्राइब किया गया है, यंग प्रीस्ट के रूप में इन्हें डिस्क्राइब किया गया इस प्ले में। नेक्स्ट एमसीक्यू है how do they suppose Michael died, यानी कैसे उन, उनको लगता है कि माइकल की डेथ हुई होगी, तो उनको लगता है कि उनको डूबने से उसकी डेथ हुई होगी, कि ड्रॉइनिंग, ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। नेक्स्ट एमसीक्यू है दे का मतलब उनके यहाँ पर दे का मतलब है मौर्या साथ में कैथलीन और नोरा को क्या लगता है, मतलब कि जो बेटियाँ हैं साथ में जो माता जी माता है मौर्या, उनको कैसा कैसा मतलब आ, कैसे लगता है कि माइकल की डेथ हुई होगी। नेक्स्ट एमसीक्यू है कि what is Maurya doing at the beginning of the play, इस प्ले के बिगनिंग में जो मौर्या है वो क्या कर रहे हैं दोस्तों, वो लेटी हुई हैं। ऑप्शन यहाँ पर ये वाला करेक्ट है, डी वाला, लाइंग डाउन मतलब लेटी हुई रहती हैं वो। नेक्स्ट एमसीक्यू है rider riders to the Sea, Riders to the Sea was first performed on, यानी सबसे पहले ये, अ, कब परफॉर्म्ड हुआ था? तो twenty fifth of February nineteen four zero four में ये सबसे पहले परफॉर्म्ड हुआ था, यानी 25 फरवरी 1904 में। नेक्स्ट एमसीक्यू है friends, Maurya believes, uh, the presence of a single star by the side of the moon to be, यानी जो मौर्य हैं दोस्तों वो उनका ऐसा विश्वास है कि अगर जो मून है यानी जो चंद्रमा है उसके साइड में एक सिंगल स्टार है, यानी एक स्टार है, तो उसकी प्रेजेंस को, उसकी मौजूदगी को वो क्या मानती हैं, ये पूछा जा रहा है। तो अगर एक चाँद के बगल में एक सिंगल एक स्टार है, एक केवल तारा है और वो दिखाई दे रहा है, तो उसकी मौजूदगी को, उसके प्रेजेंस को मौर्य बिलीव करती हैं कि ये एक अपशगुन है। तो ऑप्शन यहाँ पर सी वाला करेक्ट है, अ वेरी बैड ओमेन, यानी एक बहुत ही बैड यानी बुरा अपशगुन है। नेक्स्ट, अ, हमारा एमसीक्यू है, अ, whom does Maurya see riding the grey pony, यानी मौर्य किसको देखती हैं ग्रे पॉनी पर सवार? तो मौर्य देखती हैं दोस्तों माइकल को। ऑप्शन यहाँ पर बी वाला, सॉरी बी वाला करेक्ट है। नेक्स्ट एमसीक्यू है, whom does Maurya see riding the red mare, यानी रेड मेयर पर कौन सवार रहता है, किसको देखती हैं मौर्य? रेड मेयर यानी जो लाल घोड़ी है, किस कौन उस पर सवार रहता है? तो मौर्य देखती हैं बाटले को। ऑप्शन यहाँ पर डी वाला करेक्ट है। नेक्स्ट एमसीक्यू है friends, whose coffin, uh, will be made from the white boards, यानी किसका कॉफिन है वो वाइट बोर्ड से बनाया जाएगा। कॉफिन का मतलब आप लोग जानते हैं दोस्तों ताबूत होता है। ताबूत यानी कि एक बॉक्स होता है, एक, अ, बॉक्स होता है जिसमें मतलब डेड बॉडी, अ, रखी जाती है और उसे क्रिमेट किया जाता है, उसका क्रिमेशन होता है, दफनाया जाता है। फिर आप लोग क्रिश्चियन में जानते होंगे कि एक डिब्बा टाइप, एक डिब्बा होता है, बॉक्स होता है, इस तरह से कुछ इस तरीके से होता है, तो ताबूत इसे बोलते हैं, आप लोग जानते होंगे, होंगे इसको सर्च कीजिएगा गूगल पे, आपको इसकी इमेज मिल जाएगी। तो जो कॉफिन है वो किसके लिए बना, जो वाइट कॉफिन है वो किसके लिए बनाया जाए, अ, जाएगा? तो वो दोस्तों बैटले के लिए बनाया जाएगा। लास्ट में बैटले की डेथ हो जाती है तो उसके लिए बनाया जाता है दोस्तों वाइट, वाइट बोर्ड्स का। नेक्स्ट एमसीक्यू है हमारा, What are the three women waiting for at the beginning of the Riders to the Sea, यानी इस प्ले के बिगनिंग में दोस्तों जो थ्री वुमेन हैं वो किसका वेट कर रही हैं? तो दोस्तों वो आ, वेट कर रही होती हैं किसका? तो वो न्यूज़ का वेट कर रही होती है माइकल का, यानी माइकल का डेथ का क्या हुआ उस, उस न्यूज़ का वेट कर रही होती हैं वो कि माइकल की डेड बॉडी कब तक आएगी। नेक्स्ट जो थ्री वुमेन है दोस्तों वो है, एक तो मौर्य है दोस्तों, साथ में एक कैथलीन है, साथ और एक नोरा है। नेक्स्ट एमसीक्यू है, ये एमसीक्यू नहीं है फ्रेंड्स, ये एक क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। इसमें पूछा गया है कि कौन उस मौर्य के सन है, यानी जो बेटे हैं दोस्तों उनका नाम याद रखिएगा आप लोग। जैसे कि एक का नाम स्टीफन है, दूसरे का सॉन है और एक है सीमस और साथ में पैच, और ये माइकल और एक बाटले हैं। तो इस तरीके से उनके छः बेटे बेटे रहते हैं दोस्तों, Stephen, Son, Seamus, Patch, Michael and Bartley. तो ये नाम याद रखिएगा फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड साथ में उनके दो बेटियां होती हैं, आप जानते हैं, कैथलीन एंड मौर्य। तो इस तरीके से मौर्य के सॉरी कैथलीन एंड नोरा। तो इस तरीके से दोस्तों मौर्य मौर्य के आठ बच्चे होते हैं, जिनमें दो बेटियां होती हैं कैथलीन एंड नोरा, एंड साथ में ये छः बे, छः बेटे होते हैं। तो दोस्तों इनको याद रखिएगा आप लोग। तो फ्रेंड्स ये कुछ MCQs थे Riders to the Sea पर। I hope मैं अच्छे से सारी चीज़ें समझा पाया हूँ। तो, तो फ्रेंड्स मैं मिलता हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा।